भूतिया हवेली एक छोटे से गांव में एक पुरानी हवेली खड़ी थी, जो कई सालों से बंद पड़ी थी। लोग कहते थे कि हवेली में रात को अजीब-अजीब आवाजें आती थी और कभी-कभी वहां एक सफेद भूत दिखाई देता था। एक दिन गांव के कुछ साहसी लड़के हवेली में जाने का निर्णय लेते हैं। रात होते ही वे हवेली की ओर बढ़े। हवेली का दरवाज़ा धीरे-धीरे खुलते ही उनकी दिल की धड़कनें तेज हो गईं। अंदर जाकर उन्होंने देखा कि हवेली में हर जगह धूल जमी हुई थी और हर कोने में अजीब से साए थे। डॉट जैसे ही वे एक बड़े हॉल में पहुंचे, वहां अचानक एक ठंडी हवा चलने लगी और एक सफेद भूत का रूप सामने आया। भूत ने कहा, मुझे परेशान मत करो, मैं यहाँ एक पुराने अधूरे काम को पूरा करने के लिए हूँ। लड़के डर के मारे कांपने लगे। भूत ने उन्हें बताया कि वह हवेली के पहले मालिक का आत्मा था, जो अपनी मृत्यु के बाद भी अपनी पत्नी को एक विशेष गहना देना चाहता था। लड़के ने भूत की मदद करने का निर्णय लिया और हवेली के पुराने कबाड़ में खोजबीन शुरू की। अंततः उन्होंने गहना ढूंढ लिया और भूत को सौंप दिया। डॉट गहना मिलते ही तने धन्यवाद कहा और हवेली से चला गया। उसके बाद से हवेली में कोई अजीब आवाजें नहीं आईं और गांव वालों ने आराम से रात बिताई।